हेलो स्टूडेंट्स, हम कर रहे हैं income tax. Income tax subject के अंदर हमने अभी तक इस चैनल पर दो चैप्टर कंप्लीट कर लिए हैं। First basic concept of income tax, second कर लिया हमने residential status. Third chapter income from salary का है जो हम आज स्टार्ट करेंगे, लेकिन किसी किसी बुक में ये चैप्टर नंबर फोर्थ भी होता है। Okay, so income from salary, और यहीं से हमारा जो इनकम्स के हेड्स हैं वो स्टार्ट हो रहे हैं। और ये हेड कितने थे? टोटल पांच हेड थे, है ना। फर्स्ट था Income from salary, सेकंड है income from business and profession, और थर्ड नंबर है आपका income from house property, fourth number है इनकम फ्रॉम कैपिटल गेन, और फिफ्थ नंबर है इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज। ठीक है, इसके बारे में मैंने फर्स्ट जो लेक्चर था उसके अंदर बताया था, फर्स्ट चैप्टर के अंदर, ठीक है, कि ये हेड होते हैं इनकम के, किसी भी पर्सन के। ठीक है, ओके, तो आज हम स्टार्ट कर रहे हैं Income from salary. इस चैप्टर को करने के बाद आप क्या सीखेंगे? जब इस चैप्टर को आप कंप्लीट कर लेंगे तो आप किसी भी पर्सन की कितनी सैलरी है उसके ऊपर टैक्स कितना लगेगा वो आप सीख जाएंगे। यानी कि आप किसी भी पर्सन की इनकम को कैलकुलेट करना सीख जाएंगे। अब आप बोलेंगे कि सर किसी भी इनकम की, किसी भी पर्सन की अगर सैलरी कितनी उसको मिल रही है, ये कैलकुलेट करना कौन सी बड़ी बात है, उसे जाके पूछ लो भैया तुम्हारी सैलरी कितनी है। नहीं, ऐसा नहीं है, इतना नहीं है। बहुत सारे प्रोविजंस, बहुत सारे सेक्शंस, बहुत सारे रूल्स, बहुत सारे रेगुलेशंस सैलरी पर लगती हैं। किसको सैलरी मानना है, किसको सैलरी नहीं मानना है, तो बहुत सारी चीज़ें हैं। उन सब चीज़ों को हम अच्छे से स्टडी करेंगे तब एकदम एग्जैक्ट सैलरी आ पाएगी जो income tax के हिसाब से होगी, और उसके ऊपर भी income tax लगेगा। तो इसके अंदर जो सेक्शंस लगते हैं, income tax एक्ट 1961 ही आपको पता ही है, और इसके जो चार्जिंग सेक्शन है सैलरी का, जो चार्जिंग सेक्शन वो है सेक्शन नंबर 15 और 16 एंड 17 में और भी डिटेल दे रखी है, लेकिन चार्जिंग सेक्शन कौन सा है? सेक्शन नंबर 15, पंद्रहवां सेक्शन। ओके, अब इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको आ, हमें पहले अच्छे से समझना होगा, तभी हमें income tax के हिसाब से किसी पर्सन की सैलरी से कितनी इनकम आ रही है उसको कैलकुलेट कर पाएंगे। ओके, तो इसके अंदर सबसे फर्स्ट आता है एम्प्लॉय एम्प्लॉयर रिलेशनशिप। अब यहां पर एम्प्लॉय का मतलब क्या हो गया, हिंदी में क्या बोलेंगे? कर्मचारी। कर्मचारी।
इसको हिंदी बोलते हैं नियोज, नियोक्ता, नियोक्ता बोलते हैं ना। एम्प्लॉयर, एम्प्लॉयर मतलब आपका हो गया बॉस, ठीक है, जो कंपनी हो सकती है, कोई बिजनेस हो सकता है, वो आपका एम्प्लॉयर हो गया। और एम्प्लॉय का मतलब क्या हो गया, कर्मचारी, ठीक है, यानी कि जो पर्सन, जो वर्कर है ना, वो एम्प्लॉय हो गया। तो income tax बोलता है कि salary तभी बोला जाएगा जब एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय रिलेशनशिप हो। अगर एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर रिलेशनशिप नहीं है तो फिर उसको salary नहीं बोला जाएगा, ठीक, ओके। एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय रिलेशनशिप होना जरूरी है, ठीक है। अब इसके अंदर आ, कुछ रिलेशन, कुछ चीजें ऐसी है जहां पर एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर रिलेशनशिप नहीं होता है तो उसको फिर salary नहीं बोला जाता है, ठीक है। एम्प्लॉय जो है यहां पर वो पार्ट टाइम भी हो तो भी चलेगा एंड फुल टाइम हो तो भी चलेगा। जरूरी नहीं है कि आपको कहीं फुल टाइम ही काम करेंगे तो उसको salary बोलेंगे। आप अगर कहीं पार्ट टाइम काम कर रहे हैं तो भी आप एम्प्लॉय हैं, फुल टाइम काम कर रहे हैं तो भी आप एम्प्लॉय हैं। बस आपके बीच में एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर वाला रिलेशनशिप होना चाहिए, बॉस और कर्मचारी वाला रिलेशनशिप होना चाहिए, संबंध होना चाहिए, ओके। इसके कुछ एक्सेप्शंस है, इस कंडीशन के कुछ एक्सेप्शंस हैं। एक्सेप्शंस मतलब अपवाद। अगर एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर रिलेशनशिप है तो फिर जो पेई और पेयर है, है ना, पेयर कौन होगा, एम्प्लॉयर, और पेई कौन होगा, सॉरी पेयर कौन होगा ये, और पेई ये होगा। जब ये इसको पे करेगा जो भी अमाउंट इसकी सर्विसेज के बदले में, तो उसको हम क्या बोलेंगे, salary. लेकिन कुछ एक्सेप्शंस ऐसे हैं जहां पर salary नहीं बोला जाएगा और वो Income from salary हेड के अंदर नहीं आएगा। वो क्या एक्सेप्शंस है, क्या अपवाद है? सबसे फर्स्ट एमपी और एमएलए। एमपी का फुल फॉर्म तो पता ही होगा ना, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, और एमएलए मतलब मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली। तो एमपी और एमएलए को जो भी आ, फी पे की जाती है या जो salary पे की जाती है वो Income from salary हेड के अंदर नहीं आएगी और ये आएगी आपकी इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज के अंदर, इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज के अंदर आएगी। ये एक्सेप्शन है। वैसे एमपी और एमएलए और गवर्नमेंट के बीच में एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर का रिलेशनशिप तो होता है, बट एक्सेप्शन है, अपवाद है, स्पष्ट कर दिया है कि एमपी और एमएलए को जो भी पैसा वगैरह मिलता है, है ना, तो इनको गवर्नमेंट का एम्प्लॉय ट्रीट नहीं किया जाएगा, इसलिए इनको जो salary मिलती है वो salary income from salary के अंदर नहीं आएगी, उसको इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज के अंदर यानी कि हेड नंबर पांचवें के अंदर डाला जाएगा। Okay, income from other sources. Next कुछ एक्सेप्शंस और भी मैं आपको बता देता हूं। जैसे एक आपको एग्जांपल देता हूं, जो पार्टनरशिप फर्म है, पार्टनरशिप तो आपने बहुत पढ़ी होगी बिकॉज कॉमर्स कर रहे हैं तो आप, जो पार्टनरशिप फर्म है वो अपने पार्टनर को वो अपने पार्टनर को जो प्रॉफिट पे कर रही है, salary पे कर रही है, वो या बोनस कमीशन जो भी पे कर रही है, तो उसको भी यहाँ पे Income from salary में नहीं डाला जाएगा, चाहे प्रॉफिट पे करे चाहे salary, है ना। तो पार्टनरशिप फर्म पार्टनर को जो पे करती है प्रॉफिट या salary, उसको इसमें क्यों नहीं, Income from salary क्यों नहीं माना जाता? क्योंकि इनके बीच में एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर रिलेशनशिप नहीं है। पार्टनरशिप फर्म एम्प्लॉयर और पार्टनर्स, पार्टनर्स जो होते हैं वो एम्प्लॉय नहीं है, उल्टा ये ऑनर वाला रिलेशनशिप हो गया ना, वो तो स्वामी है, ऑनर हो गए पार्टनर तो, तो एम्प्लॉय एम्प्लॉयर रिलेशनशिप नहीं है, तो इनकी salary को फिर यहाँ पे नहीं ट्रीट किया जाता। इसको कहाँ, बिजनेस एंड प्रोफेशन जो हेड है ना अपना सेकंड वाला, income from business and profession, उसके अंदर इसको डाला जाएगा और उस हेड के हिसाब से कैलकुलेट किया जाएगा, salary में नहीं डाला जाएगा। ठीक है, तो ऐसे कुछ चीज़ें आप यहाँ पर समझ सकते हो। इसमें प्रॉफिट, salary, बोनस, कमीशन आपको पता है, वो सब चीज़ें इसमें इंक्लूड हो गई। तो फर्स्ट ये है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर रिलेशनशिप होना चाहिए। हम आगे बढ़ते हैं पॉइंट नंबर सेकंड में, और क्या-क्या चीज़ें हैं जो salary कैलकुलेट करते हैं टाइम हमें अच्छे से ध्यान रखना चाहिए income tax के अंदर। तो इसके अंदर सेकंड पॉइंट आता है फिर no difference, no difference between salary and wages, है ना। वैसे हम अकाउंटिंग के अंदर तो इन दोनों में डिफरेंस करते थे, याद है? salary को इनडायरेक्ट एक्सपेंडिचर माना जाता था, पीएनएल अकाउंट के अंदर दिखाते थे, वेजेस को डायरेक्ट एक्सपेंडिचर बोल के ट्रेडिंग अकाउंट के अंदर दिखाते थे। बट यहां पर कोई किसी प्रकार का डिफरेंस नहीं है, salary और वेजेस दोनों ही एक ही चीज है। So no difference between salary and wages. Next number आता है salary के ऊपर टैक्स कौन से ईयर में लगेगा, तो इसमें आता है ड्यू और रिसीव्ड, ड्यू और received whichever is earlier. इसको अच्छे से समझना, which ever is earlier, जो पहले हो। अगर आपने salary पहले कमा ली लेकिन मिली नहीं, फॉर एग्जाम्पल के लिए आपने salary कमा ली 2016 में, इस साल की आपकी salary आपने कमा ली, मान लेते हैं फॉर एग्जाम्पल के लिए 2 लाख रुपए salary आपकी कमा ली, लेकिन आपको एम्प्लॉयर ने, बॉस ने अभी तक पे नहीं करी, आपने अभी तक रिसीव नहीं करी है किसी वजह से, कंपनी की कंडीशन अच्छी नहीं है उस वजह से हो सकता है, लेकिन आपने कमा ली ना, तो इसके ऊपर टैक्स कब लगेगा? 2016 में।
मान लेते हैं ये salary आप रिसीव करते हैं 2018 में, तो क्या वापस टैक्स लगेगा? नहीं, फिर रिसीव के टाइम टैक्स नहीं लगेगा। दोनों में से कहीं एक बार लगेगा जो पहले हो। तो यहां पर पहले क्या हो रहा था? ड्यू, तो यहां टैक्स लग गया। अब जब रिसीव होगी तब नहीं लगेगा। इसकी जगह उल्टा होता तो पहले एडवांस में रिसीव कर लिया आपने salary 2 लाख रुपए की, रिसीव्ड पहले कर ली, और ड्यू कब होगी? 2018 की salary आपको 16 में मिल गई, 2 साल पहले मिल गई, ड्यू यहां होनी थी, 18 की salary 16 में मिल गई, तो दोनों में से पहले क्या है? रिसीव्ड, तो 2016 में ही टैक्स लगा दिया जाएगा, फिर जब ड्यू होगी तब टैक्स नहीं लगाएगा। मतलब दोनों में से जो टाइम पहले हो, जो घटना, जो इवेंट पहले होगा, अगर पहले ड्यू हो गई तो पहले टैक्स लगा देंगे उस साल की salary मान के, पहले रिसीव हो गई तो पहले, लेकिन दोनों में से जो पहले हो वो होगा, और एक बार जो हो गया फिर वापस दोबारा टैक्स उसके ऊपर नहीं लगेगा। ओके, सो ड्यू और रिसीव्ड बेसिस पर ये मामला चलता है। नेक्स्ट आता है आपका फिर और क्या पॉइंट हो सकते हैं, आ, salary paid by, salary paid by foreign government या फॉरेन कंपनी, ठीक है, या फॉरेन कंट्री, फॉरेन कंट्री या फॉरेन कंपनी से कहीं से आप, फॉरेन से आपको कोई salary मिल रही है, तो इंडिया में टैक्स लगेगा क्या? हाँ, दोनों में से कोई भी एक चीज, एक तो है अर्निंग जिसको रेंडर्ड भी बोलते हैं, सर्विस रेंडर्ड इन इंडिया, या फिर रिसीव्ड, इन दोनों में से कोई भी घटना इंडिया के अंदर हो गई तो उसको Income from salary मान करके इंडिया के अंदर उसके ऊपर income tax लगेगा। अगर आपने इंडिया के अंदर अर्न किया है और आप इंडिया से बाहर कहीं रिसीव कर रहे हैं तो अर्न इंडिया में हो गया ना, तो टैक्स लगेगा। आप अर्न तो कहीं बाहर कर रहे हैं, आप ऑस्ट्रेलिया में अर्न कर रहे हैं, कमाई आपने वहां है, काम आपने वहां करा है, सर्विस आपने वहां दी है, बट रिसीव आप कहां कर रहे हैं? इंडिया में, तो रिसीव्ड हो गया तो इंडिया में टैक्स लगेगा। मान लेते हैं आपने ऑस्ट्रेलिया में ही सर्विस दी, वहीं अर्न किया, ऑस्ट्रेलिया में ही रिसीव कर लिया, तो ना इंडिया में अर्न हुआ ना इंडिया में रिसीव्ड हुआ, तो इंडिया में फिर उसके ऊपर टैक्स नहीं लगेगा। तो अर्निंग यानी कि सर्विस कहाँ दे रहे हैं आप और रिसीव कहाँ कर रहे हैं, इन दोनों में से अगर कहीं भी इंडिया आता है तो फिर इंडिया में टैक्सेबल है, अदरवाइज नहीं है। बड़ा ही सिंपल सा फंडा इसका है। फिर आता है एक टैक्स फ्री salary, ये अच्छा पॉइंट है, ठीक है, मैं इसको हटा देता हूँ। टैक्स फ्री salary, अब ये क्या होती है, आप साथ साथ में लिख सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।
नेक्स्ट है पॉइंट नंबर आई थिंक पांचवा, टैक्स फ्री salary. इसको एग्जांपल से समझ लिए। मान लेते हैं ये आपका एम्प्लॉयर है, एम्प्लॉयर मतलब आपका बॉस, ठीक है, एम्प्लॉयर, ठीक, और आप ये हो एम्प्लॉय हो, ठीक है। अब बॉस आपको salary पे कर रहा है और बोल रहा है कि ये लो तुम्हारी salary, कितनी, के पाँच लाख रुपए लो, पर इसके ऊपर तुमको टैक्स पे करने की जरूरत नहीं है। बॉस बोल रहा है इसके ऊपर मैंने टैक्स पे कर दिया, और मान लेते हैं इसने इसके ऊपर जो भी टैक्स बन रहा था, वैसे तो स्लैब लगती है और स्लैब के हिसाब से टैक्स हो जाएगा आई थिंक बारह हज़ार पाँच सौ, ठीक है। तो एम्प्लॉय बोल रहा है, ये एम्प्लॉयर आपका बॉस है, बड़ा भला है, वो बोल रहा है चलो तुम ये salary ले लो। एम्प्लॉय बोल रहा है चलो इस पर टैक्स कितना है वो पे करूँ, तो इसने बोल दिया मैंने इसके ऊपर टैक्स ऑलरेडी पे कर दिया है। कितना पे कर दिया? बारह हज़ार पाँच सौ। किसने? एम्प्लॉयर ने कर दिया। तो ये टैक्स फ्री salary होगी ना, किसके? इसके लिए। लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए, एम्प्लॉय को टैक्स देना पड़ेगा। पता है किस पे? एक तो पाँच लाख पे, फिर जो बारह हज़ार पाँच सौ आएंगे उसके, तो टोटल salary कितनी हो जाएगी? पाँच लाख बारह हज़ार पाँच सौ, इसके ऊपर टैक्स लगेगा। तो टैक्स तो आपको ही पे करना पड़ेगा, income tax. तो टैक्स फ्री salary का यहाँ कैलकुलेशन नहीं होगा, और प्रैक्टिकली हम करेंगे तो और इस चीज़ को देखेंगे, ठीक है। फिर आता है एक और ऐसा फंडा आता है जिसके अंदर क्या होता है, <coughs> salary को फॉरगिंग, फॉरगोइंग कर दिया जाता है, ठीक है, ऑफ salary. मान लेते हैं इसी एग्जाम्पल को ले लो, ठीक है। एक है आपका ये एम्प्लॉयर और यहाँ है एम्प्लॉय। इस एम्प्लॉय ने इसके यहाँ काम किया, जब salary देने की बारी आई तो एम्प्लॉय बोलता है मेरे को नहीं चाहिए salary, ऐसे मैंने काम कर लिया बस हो गया, मुझे नहीं चाहिए salary. वैसे प्रैक्टिकली ऐसा होता होगा क्या? नहीं, ये टैक्स बचाने के तरीके होते हैं और गवर्नमेंट टैक्स बचाने देगी नहीं, लगेगा ही लगेगा। ऐसा हो सकता है कि कोई काम करे और पैसा नहीं ले, बाद में दूसरे तरीके से लेगा, ब्लैक मनी लेगा, कुछ ना कुछ करेगा, कोई गिफ्ट वगैरह ले लेगा। तो गवर्नमेंट भी समझदार है, income tax department, income tax बनाने वाले भी समझदार हैं, प्रोविजन बनाने वाले भी समझदार हैं। बोले आप अपनी salary छोड़ नहीं सकते, आप छोड़ रहे हो तो छोड़ो भले ही, लेकिन आपको टैक्स तो देना पड़ेगा। आप लो salary, आपने यहाँ काम कर लिया, अब आपको इससे salary लेनी है, अगर आप नहीं लेते हो तो आपकी गलती है, आपको टैक्स, हाँ वो देने को तैयार है, अगर वो नहीं दे रहा तो केस करो उसके ऊपर, और केस करने के बाद में जो प्रूफ है वो income tax को दिखा दो, देखो वो salary नहीं दे रखा है, मैंने केस कर रखा है, तो फिर हो सकता है टैक्स नहीं लगे। आप खुद ही अपनी मर्जी से बोल रहे हो मेरे को नहीं चाहिए salary, ऐसा नहीं हो सकता, आपको अपनी salary के ऊपर टैक्स पे करना ही पड़ेगा। ओके ठीक, तो ये सिक्स हो गए पॉइंट, ठीक है। आ, फिर नेक्स्ट आता है आपका Last, place of accrual, of accrual. Place of accrual में वही चीज है जो पहले थी, सर्विस रेंडर्ड इन इंडिया। अगर सर्विस रेंडर्ड कहां हो रही है, इंडिया के अंदर, या फिर salary रिसीव्ड इन इंडिया, या फिर आप salary क्या कर रहे हैं, रिसीव्ड इन इंडिया, दोनों में से कोई ये काम कर रहे हैं तो फिर आपका प्लेस ऑफ एक्रूअल क्या माना जाएगा, इंडिया, और उसके ऊपर टैक्स salary के ऊपर इंडिया के अंदर आपको पे करना पड़ेगा। ऐसा माना जाएगा कि ये salary आपने इंडिया के अंदर अराइज करी है, मतलब कमाई है। ओके, ठीक। और लास्ट एक पॉइंट है, आप जाते जाते बता दूं, लेकिन ये मैंने पहले ही बता दिया आपको, फिर भी बता देता हूं। मेथड्स ऑफ अकाउंटिंग कौन से ईयर में दिखाएंगे, कौन से ईयर में आपकी salary का के ऊपर टैक्स लगेगा, तो इसका सिंपल सा जवाब है ड्यू और रिसिप्ट, जो इनमें से क्या हो बिफोर, पहले, विच एवर इज अर्लियर। अगर ड्यू पहले हो रही है तो 2016 में अकाउंटिंग होगी उसकी, रिसीव पहले हो रही है तो 2016 में मान लेते हैं रिसीव हो रही है तो उस रिसीव और ड्यू जो इवेंट पहले हो जाएगा उस ईयर में आप उस salary के ऊपर क्या करेंगे, अकाउंटिंग करेंगे, मतलब उस ईयर की salary मान के उसके ऊपर टैक्स लगाएंगे। तो ये Income from salary चैप्टर में जो आगे बहुत सारे पॉइंट्स आने वाले हैं, या इस चैप्टर के अंदर एंटर करने से पहले थोड़ा बहुत इसके ऊपर जो बेसिक है वो मैंने आपको बताया कि ये ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट जो इसका लेक्चर आएगा उसके अंदर हम और इसके अंदर डिटेल में जाएंगे आगे। अब इंटरेस्टिंग होगा, बहुत अच्छा चैप्टर है ये और इसमें से एग्जाम में बहुत क्वेश्चंस भी आते हैं। सो हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही। अगर आप हमें इंस्टा पे या टेलीग्राम पे ज्वाइन करना चाहते हैं तो लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। लाइव क्लासेस लेना चाहते हैं, पेड क्लासेस लेना चाहते हैं, क्वेश्चंस करना चाहते हैं, प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना चाहते हैं तो हमारी ऐप डाउनलोड कर लीजिए, वहाँ पर लाइव क्लास आती है, वहाँ पर फीस लगती है लेकिन रीजनेबल फ़ी के अंदर आपका income tax हो जाएगा। सो हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए good bye and thank you.